Hey welcome back everyone. आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ आपके लिए कुछ एमसीक्यू के बारे में। आपको याद होगा कि मैंने अभी हाल में ही जो लास्ट वीडियोस अपलोड किए थे उसमें मैंने आपको कुछ मॉडर्न पर्सपेक्टिव के बारे में बताया था, तो आपने उन वीडियोस को निश्चित ही देखा होगा और ना भी देखा हो तो आज के इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, वहां पर मैंने जो लिंक दिया है playlist का उसे ओपन कीजिए और देखिएगा। और आज आपके सामने यहाँ पर कुछ एमसीक्यू हैं और मैं निश्चित उम्मीद करता हूँ कि मैंने यहाँ पर, अ, सिक्स एमक्यू इंक्लूड किए हैं, तो आप छः में से छः हंड्रेड परसेंट पूरे सही करेंगे, क्योंकि मैंने जिस तरह से पिछले वीडियोस को डिफाइन किया है तो उसको अगर आपने सुना होगा निश्चित ही आप यहाँ पर सभी क्वेश्चन सही कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो को देखिए, मैं आंसर को बताऊंगा, समझाऊंगा, उसको भी समझने का प्रयास कीजिए। And also try to give your answer first, पहले आप खुद का अपना आंसर देने की कोशिश कीजिएगा। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि इन छः क्वेश्चन में से आपने कितने सही किए थे। बट मुझे भरोसा है कि आप निश्चित छः क्वेश्चन में से छः ही सही किए होंगे, पूरे सही किए होंगे। वैसे भी मैं देखता हूं कि psychology के जो मैं वीडियोस अपलोड करता हूं बहुत ज़्यादा लोग मुझसे नहीं जुड़े हैं, क्योंकि, अ, मुश्किल से सौ डेढ़ सौ लोग हैं जो कॉन्टीन्यूस वीडियोस को देखते हैं। तो मेरे पास सौ डेढ़ सौ जो स्टूडेंट हैं वो देखते हैं, वो सीखते हैं। और मैं आप सबसे उम्मीद करता हूँ कि आप आज कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि आपने सारे क्वेश्चन सही किए कि नहीं, और नहीं किए हैं, चीज़ें समझ में नहीं आई हैं तो पहले वाले वीडियोस देखिए, आप कमेंट कीजिए। Jovial Psychology Telegram को ज्वाइन कीजिए, आप मेरे साथ जुड़ रहे हैं psychology को नए तरीके से सीखने के लिए। तो आइए बढ़ते हैं और पहला क्वेश्चन यहाँ पर कहा गया है, which of the following perspective focuses on the biological basis of universal mental characteristics. तो यहाँ पर आपके सामने कुछ पर्सपेक्टिव्स के नाम दिए गए हैं और इनमें से बताना है कि कौन सा ऐसा है जो कि बायोलॉजिकल बेसिस और मेंटल कैरेक्टरिस्टिक्स पर फोकस करता है। So just think about all the options, इनके बारे में सोचिए and give the correct answer. तो ह्यूमनिस्टिक क्या है, आपको खुद से माइंड में रिपीट करना है। देखिए ये एक क्वेश्चन है, लेकिन एक क्वेश्चन में यहाँ पर खुद की थिंकिंग करके आप बहुत सारी चीज़ों को रिमाइंड कर सकते हैं, इसलिए रिमाइंड कीजिए। ह्यूमनिस्टिक क्या बोलता है, बिहेवियरल क्या बोलता है, साइकोडायनेमिक क्या बोलता है, ये आप अपने आप में रिमाइंड कीजिए। और इस क्वेश्चन का जो आंसर है that is the option last D, evolutionary. आपका जो एवोल्यूशनरी पर्सपेक्टिव है वो आपके biological basis for universal mental characters के बारे में बताता है, तो इसको ध्यान रखिएगा, ये आपका करेक्ट आंसर रहेगा एवोल्यूशनरी। आप सेल्फ थिंकिंग कीजिए dear friends, self thinking is very important. आपको मेंटल प्रोसेस करनी है अगर आप चीज़ों को बस वास्तव में सीखना चाहते हैं तो सीखिएगा। इसके बाद देखिए यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन आता है जिसमें कहा गया है Which perspective offers the best explanation for schizophrenia. तो बताना है कि सिजोफ्रेनिया के लिए ऐसा कौन सा पर्सपेक्टिव है जो कि सिजोफ्रेनिया को एक्सप्लेन करता है। Psychodynamic, behavioural, biopsychosocial and humanistic. तो आप यहाँ पर सोचने का प्रयास कीजिए। देखिए कई बार जब हमको एमसीक्यू सही पता नहीं होते हैं तो उस टाइम पर हम थोड़ा बहुत अपना एक सेंस ऑफ ह्यूमर भी क्रिएट कर सकते हैं और उसके माध्यम से हम जो ऑप्शन हमको मिलते हैं उनमें हम रिजेक्शन कर सकते हैं। तो अगर हम सोचें, आपको लगता है कि ह्यूमनिस्टिक किसी भी तरीके से सही होगा यहाँ पे? नहीं, ह्यूमनिस्टिक सीधी सी आपके मानवतावादी वाली बातों को करता है, तो यहाँ पे आपका ये नहीं होगा। बिहेवियरल भी आपका नहीं है, क्योंकि आप ध्यान रखिएगा जो सिजोफ्रेनिया होता है उसमें कुछ बायोलॉजिकल प्रॉब्लम्स होती हैं, वहाँ पर ह्यूमनिस्टिक और बिहेवियरल ऐसी प्रॉब्लम्स नहीं होती हैं। और इसके बाद यहाँ पे साइकोडायनामिक भी नहीं है, बेस्ट ऑप्शन is biopsychosocial, यानी इसमें जो बायोसाइकोसोशल मॉडल्स होता है उसकी प्रॉब्लम्स को लेके लोगों को सिजोफ्रेनिया होता है। तो आप ध्यान रखिए यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर होगा दैट इज ऑप्शन सी, इसे आप ध्यान रखिएगा। इसके बाद ऐसे ही आता है नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड। इसमें कहा गया है Rohan has learned that if he cries with his mother public she will often get him a new toy for, sorry यहाँ पे और लिखा है, और a piece of candy so as to quiet him. Which of the following perspectives explains Rohan's behaviour. यहाँ पर इस क्वेश्चन में ये कहा गया है कि रोहन इस बात को सीख गया है कि अगर वो पब्लिक प्लेस पे माँ के साथ चिल्लाता है तो उसकी माँ उसको शांत करने के लिए उसको नए खिलौने देती हैं और टॉफ़ी देती हैं। तो आपको बताना है कि ये किस किस पर्सपेक्टिव को शो करता है। तो भाई देखो ये लर्निंग है, है ना, बच्चा समझ गया है कि अगर मैं यहाँ पर चिल्लाऊंगा तो मेरी माँ मुझे खुश करने के लिए मुझे टॉफ़ी देंगी, इसलिए वो इस बिहेव को हर बार करता है। तो सीधी सी बात है, ये कौन सा पर्सपेक्टिव हो सकता है, सोचिए। ये आपका है that is the option B behavioural. ये व्यवहारवादी दृष्टिकोण है, उसकी लर्निंग है। मैंने आपको बिहेवियरल पर्सपेक्टिव में बहुत कुछ समझाया था, आप ध्यान कीजिए। इसमें कहा जाता है कि जो भी हमारी लर्निंग्स होती हैं वो हमारे एनवायरनमेंट में जो स्टिमुलस होते हैं उस स्टिमुलस से हमारे जो रिस्पॉन्स होते हैं उसके माध्यम से व्यवहार करते हैं। जैसे इसी क्वेश्चन के अनुसार जो बच्चा है वो चिल्लाया, वो चिल्लाया, उसकी माँ ने क्या किया, उसको टॉफ़ी दिला दी, यानी इसके चिल्लाने से इसकी माँ उसको टॉफ़ी बार बार दिलाती रहती हैं। तो बच्चा एक सीख गया है, इसके अंदर कंडीशनिंग हो गई है कि भाई मुझे ऐसा करने से ऐसा मिलता है, तो उसे करता है, दोहराता है और वो टॉफ़ी टॉय प्राप्त करता है। तो अब आप समझ गए होंगे इसका जो आंसर है that is option आपका यहाँ पर बी बिहेवियरल। इसके बाद आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें लिखा है which perspective would a researcher be taking if she were studying a client's early childhood experiences and his resulting development of self. तो बताया कि ये इनमें से जो पर्सपेक्टिव यहाँ पर दिए गए हैं, कौन सा ऐसा पर्सपेक्टिव होगा कि अगर कोई रिसर्चर चाइल्डहुड एक्सपीरियंस को अध्ययन करता है और उसका जो सेल्फ डेवलप हुआ है वो कैसे मतलब उससे चाइल्डहुड एक्सपीरियंस से प्रभावित हुआ है, इसके बारे में अध्ययन करता है। तो सोचिए, सोचिए थोड़ा सा आप सोचिए, मैंने आपको बहुत अच्छे से बताया था किसके बारे में, फ्रायड के साइको डायनामिक पर्सपेक्टिव के बारे में। वहाँ पर आप जानते हैं जो हमारा फ्रायड का कॉन्सेप्ट था साइको एनालिटिक, उसमें आप जानते हैं कि चाइल्डहुड एक्सपीरियंस पर बहुत ज़्यादा जोर दिया जाता है। आप ध्यान रखिए आपके प्रश्नों के जो उत्तर होते हैं वो आपके क्वेश्चन में हिडन होते हैं, तो अगर आप उस पर ध्यान रखेंगे तो निश्चित ही सही आंसर भी दे पाएंगे। तो यहाँ पर आपका आंसर बनेगा पहला साइको डायनामिक। ओके, इसे आप ध्यान रखिएगा। इसके बाद एक नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, यहाँ पर लिखा हुआ है which of the following professionals in psychology has no medical training but has a doctorate degree. देखिए यहाँ पर बताया गया है कि कौन सा ऐसा प्रोफेशनल है जिसके पास मेडिकल ट्रेनिंग नहीं होती है और डॉक्टरेट डिग्री होती है और psychology के प्रोफेशन में होता है। तो आप साइकेट्रिक के बारे में सुना होगा, साइकेट्रिस्ट होता है वो मेडिकल ट्रेनिंग लेता है, उसके बाद psychology फील्ड में काम करता है, लोगों की मेंटल प्रॉब्लम्स के लिए काम करता है, उसने मेडिकल ट्रेनिंग ली रखी होती है। साइकेट्रिक सोशल वर्कर भी आपका डिफरेंट है और साइकेट्रिक नर्स है, ये इनमें कहीं ना कहीं मेडिकल ट्रेनिंग होती है। लेकिन साइकोलॉजिस्ट के पास मेडिकल ट्रेनिंग नहीं होती है, लेकिन उसके पास पीएचडी अर्थात डॉक्टरेट डिग्री होती है। और आपको मैं बताना चाहूँगा कि ये क्वेश्चन आपके अमेरिका के अकॉर्डिंग है। अमेरिका में साइकोलॉजिस्ट होने के लिए पीएचडी होना चाहिए। अगर हम इंडियन पर्सपेक्टिव में देखें, अपने भारतीय स्तर पर देखें, तो भारत में अभी साइकोलॉजिस्ट होने के लिए डॉक्टरेट होना कोई अनिवार्य नहीं है, कहीं पर ऐसा कोई रूल नहीं है। इवन मैं देखता हूँ कि कई बार हमारे यहाँ जो वैकेंसी निकलती हैं उसमें बीए और एमए लेवल पर भी वो साइकोलॉजिस्ट की भर्ती करते हैं। It's means in India there is no rule that you must have PhD for being a psychologist. तो साइकोलॉजिस्ट होने के लिए इंडिया में ऐसा कोई परफेक्ट रूल नहीं है कि आपके पास पीएचडी होनी चाहिए। तो इसमें जो कुछ कहा गया था उसके अकॉर्डिंग आपका आंसर आता है सही D. Okay friends, so I think आप पिछले सभी प्रश्नों को सही करते आ रहे होंगे। और अब आगे क्वेश्चन और देखते हैं। इसमें कहा गया है if doctor Rohan is like most psychologist where does he probably work. यानी अगर डॉक्टर रोहन ने मोस्ट साइकोलॉजिस्ट जैसे हैं तो वो कहाँ काम करेंगे। तो जो जनरल साइकोलॉजिस्ट होते हैं वो मोस्टली कॉलेजेस में काम करते हैं, यूनिवर्सिटी में काम करते हैं, बच्चों मतलब जो स्टूडेंट्स होते हैं उनके लिए स्कूल में काम करते हैं, उनके मोटिवेशन के लिए, उनके काउंसलिंग, गाइडेंस, सब चीज़ों के लिए। मतलब जो जनरल साइकोलॉजिस्ट होते हैं वो किसी तरह का क्लिनिकल इंटरवेंशन नहीं करते हैं। तो आपका यहाँ पर ऑप्शन ए सही है। आप ध्यान रखिएगा, यहाँ पर मैंने जो क्वेश्चन इंक्लूड किए थे, ये क्वेश्चन मैंने आपके जो शैली की बुक है उससे इंक्लूड किए हैं। आप इनको देखिएगा, समझिएगा और मेरे साथ जुड़े रहें कुछ और भी चीज़ों को सीखने के लिए। So thanks for watching this video. और हाँ, मैं आपको बताना चाहता हूँ फिर से कि आप अपना जो Telegram चैनल है Jovial Psychology, आप उसे ऐड कर लीजिए, वो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगा। और, और मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैंने जो पहले थ्योरीज, जो personality theories हैं, उसका जो playlist क्रिएट किया है, आप उसको देखिए, रियली वो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होगा। मैंने वहाँ पर चीज़ों को बेसिक लेवल से डिस्क्राइब किया है, जो भी साइकोलॉजिस्ट हुए हैं उनकी अर्ली लाइफ को डिस्क्राइब किया है, ताकि आप चीज़ों को बहुत अच्छे से समझ सकें। तो आप मेरे साथ लगातार जुड़े रहें और मैं आपके साथ ऐसे ही कुछ नए नए कंटेंट्स लेकर आता रहूँगा। So thanks for watching this video.